हेलो एवरीवन, नमस्ते and welcome back to my channel. आज मैं आपको बताने वाली हूँ बहुत ही डिलीशियस सा veg sandwich, जिसमें रोज़ाना के प्याज, टमाटर और खीरा नहीं होगा और ना ही इसमें मेयो होगा। तो चलिए लंच बॉक्स के लिए परफेक्ट sandwich recipe स्टार्ट करते हैं। तो मैंने यहाँ पर ले लिया है Cabbage, जिसको मैंने ऑलरेडी श्रेडेड करके इसे धो लिया है और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे Carrot के जूलियंस। इस तरह से आपको मैच स्टिक साइज़ में आपको पतले पतले काट लेना है और अब हम इसमें डालेंगे स्लाइस्ड Onion. अब इसमें chopped ginger and green chillies डाल लेते हैं। साथ ही साथ इसमें ऐड कर देंगे Spring अनियंस। अब इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा Besan, जो कि इसे बाइंड करने में हेल्प करेगा। अब डालेंगे यहाँ पर नमक। नमक आप एक चम्मच से थोड़ा सा कम डालिएगा, कम ही डालिएगा क्योंकि बाद में आप ऐड भी कर सकते हैं। और फिर हम इसमें डालेंगे Black pepper powder और साथ ही साथ इसमें डाल देंगे मिठास के लिए, थोड़ी सी मिठास के लिए Honey. और यहाँ पर मैं वन या टू टेबल स्पून ऑफ Water इसमें डालना है, जस्ट because कि इसमें सारी चीज़ें अच्छी तरह से बाइंड हो जाएं। तो इस तरह से आप हाथों के ज़रिए मिक्स कर लीजिएगा और यहाँ पर तैयार हो गया है आपका जो स्टफिंग है ब्रेड के बीच में, वो स्टफिंग रेडी हो गया है। तो अब पैन लेना है, पैन में आपको Butter डालना है। Butter डालते ही जो हमने स्टफिंग रेडी करके रखा था Carrot और Cabbage का, वो हम इसमें डाल देंगे। तो इस तरह से आपको थोड़ा फैला लेना है और अब इसको हम थोड़ा सा शेप दे देते हैं ताकि ये sandwich में आराम से अंदर स्टफ़ हो जाए। तो इस तरह से शेप देने के बाद बहुत ज़रूरी है कि हमें इसे पकाना है क्योंकि ये बहुत थिक है। तो इसको हम ढक करके इसे हम दो मिनट के लिए पका लेंगे। ध्यान रखिए कि आपका जो फ्लेम है वो बहुत ही लो होना चाहिए। अब इसे ढकने के बाद दो मिनट बाद आप हटा के देखेंगे कि नीचे का जो हिस्सा है वो अच्छी तरह से पक गया है। तो आप इसे टर्न करके दूसरे साइड को भी अच्छी तरह से पका लेंगे ढककर। अब यहाँ जब आप ढक्कन हटा करके देखेंगे तो दोनों साइड अच्छी तरह से पक चुके हैं। तो अब बारी आती है ब्रेड चिपकेगा कैसे। तो ब्रेड चिपकाने के लिए मैंने यहाँ पर चीज़ का इस्तेमाल किया है। मैंने चीज़ लिया है यहाँ पे, श्रेडेड चीज़ है ये। अगर आपके पास चीज़ स्लाइसेस हैं तो वो भी आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। और फिर उसके ऊपर से थोड़ा सा आप टोमेटो केचप डालिए। ढक्कन ढाके दो तीन सेकेंड के लिए इसे गर्म होने दीजिए ताकि वो पिघल जाए। और जब आपका जब चीज़ पिघल जाएगा ना, तब आसानी से ब्रेड उस पर चिपक जाएगा। तो यहाँ पर देखिए पिघल चुका है यहाँ पर चीज़ और मैं यहाँ पर ब्रेड को चिपका देती हूँ। चिपकाने के बाद हम इसे वापस से टर्न कर देंगे ताकि ब्रेड का वो हिस्सा भी अच्छी तरह से toast हो जाए, क्रिस्प हो जाए।
तो मैंने तो यहाँ पर वीट ब्रेड का इस्तेमाल किया हुआ है, आप चाहे तो मिल्क ब्रेड भी यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। सेम जैसे उस साइड में हमने ब्रेड को चिपकाया था, सेम लाइक that हम यहाँ पर भी वैसे ही करेंगे। चीज़ डालेंगे, थोड़ा सा टमाटो केचप डालेंगे, पिघलने का वेट करेंगे और पिघलने के बाद अपना ब्रेड स्लाइस उसमें चिपका देंगे और दोनों साइड्स के ब्रेड को अच्छा क्रिस्प होते तक हम सेक लेंगे। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर तैयार है डिलीशियस veg sandwich. ये बच्चों और बड़ों को बहुत पसंद आती है और साथ ही साथ काफ़ी हेल्दी है, क्योंकि इसमें मेयो जैसी इंग्रेडिएंट नहीं है, क्योंकि मेयो में काफ़ी ज़्यादा फैट पाया जाता है। सो फ्रेंड्स, अगर आपको इसमें से चीज़ भी स्किप करनी है तो वो भी स्किप कर सकते हैं और ये बहुत ही मज़ेदार sandwich बन करके तैयार होता है। तो इसे ब्रेकफास्ट में खाइए या फिर स्नैक्स में खाइए या फिर बच्चों के टिफ़िन में दीजिए। सो, यहाँ पर तैयार है गर्मा गर्म क्रिस्पी veg sandwich. आप भी खाइए, रेसिपी अच्छी लग रही है तो दूसरों को भी शेयर कीजिए ताकि वो भी बना पाएँ और वो भी अपने सेहत का ख्याल रख सकें। सो, उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स कि आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। तो please don't forget to give me thumbs up और साथ ही साथ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मैं आपके लिए इसी तरह ही मज़ेदार रेसिपीज़ लाते रहूँ। Thank you so much for watching friends. मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में न्यू रेसिपी के साथ। तब तक बाय बाय।